Hello students, welcome to MENIIT. JEE Main 2025 के एप्लीकेशन बच्चों स्टार्ट हो चुके हैं। बहुत सारे बच्चे जो हैं इतना डिटेल्ड ब्रोशर पढ़ते वक्त थोड़ा सा आलस कर जाते हैं, क्योंकि 80 पेजेस का टोटल ये जो ब्रोशर है जेईई मेन ने आप लोग के लिए रिलीज किया है। But yes, we are there to support you guys. हम आपको बताने वाले हैं कि इस ब्रोशर के अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं वो कौन-कौन से हैं। सबसे पहला मैं आपको बता देता हूं बच्चों, बच्चों के दिमाग में ये सवाल आता है कि can I register for both the attempts, ठीक है। इससे पहले क्या होता था कि आप जेईई मेन के दोनों अटेम्प्ट्स के लिए एक साथ रजिस्टर कर पाते थे, बट जब आप देखेंगे यहां पर तो क्लियर कट लिखा हुआ है कि आप जब रजिस्टर करेंगे तो सिर्फ पहले अटेम्प्ट के लिए रजिस्टर करेंगे, सेकंड अटेम्प्ट के लिए रजिस्ट्रेशन बाद में दोबारा से खोला जाएगा। तो इस चीज के लिए बच्चों बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या सर दोनों के लिए अभी एप्लीकेशन मैं फिल कर दूं, नहीं, you need to register only for the one, आपको ऑप्शन ही सिर्फ एक का भी मिल रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट, बहुत बार जो है जब हम पासवर्ड क्रिएट कर रहे होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से देखिएगा, never use your date of birth and your name as password. तो हम इस तरह से डाल देते हैं कि नाम में से कुछ लेटर्स उठा लेते हैं, फिर एट द रेट आपकी डेट ऑफ बर्थ आप आगे लगा देते हैं। तो इस तरह से ना करें आप, क्योंकि बिकॉज बहुत ही आसान तरीका होता है आपके पासवर्ड को गेस करने का, ये वहां से जो है आपका डेटा लीक हो सकता है and there can be some issues. तो बेटर तरीका ये है जैसा उन्होंने लिखा है आप इन इंस्ट्रक्शंस को पढ़ें और इसी तरह से जो है पासवर्ड बनाएं। 8 से 13 डिजिट का रखें, एक अपर केस हो, एक लोअर केस हो, एक न्यूमेरिक वैल्यू हो और एट द रेट वगैरह जो है यूज करके कोई अपना एक अच्छा सा पासवर्ड बना लें और उसको जो है नोट डाउन करके अपने पास रख लें एंड कंटिन्यूसली फिर इसको जो है आप आगे एक्सेस करने के लिए यूज कर सकते हैं। Next one more important thing, होता क्या है जब हम एप्लीकेशन भर रहे होते हैं, या तो अगर आप किसी शॉप पे जाके एप्लीकेशन भर रहे हैं या फिर किसी दोस्त के हेल्प से भर रहे हैं, तो I suggest कि यार सारी चीजें नोट डाउन कर लेना। वरना अगर आप अपने घर के पर्सनल कंप्यूटर पे फॉर्म भर रहे हैं, लैपटॉप पे भर रहे हैं या मोबाइल पे भर रहे हैं, I will not suggest mobile, एक बड़ी स्क्रीन पे क्लियर कट अच्छे से जो है सब बच्चे फॉर्म भरे। अगर आप लैपटॉप पे या फिर डेस्कटॉप पे जो है फॉर्म भर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक जेई नाम का फोल्डर बना के सारी चीजों का स्क्रीनशॉट्स लेके जो है या पीडीएफ फाइल्स को डाउनलोड करके रखते चलें आप। जब आप सबसे पहली बार as a new user register करते हैं तो वहां पर पीडीएफ नहीं बनती है, आपको एक एनरोलमेंट नंबर, एक एप्लीकेशन नंबर आपको मिलता है। आई विल सजेस्ट कि हाथ तो हाथ उस चीज का बच्चों स्क्रीनशॉट लेके सेव करके रख लें, ठीक है। Choose a security question which has obvious answer for you and which is not generic. तो ऐसा सिक्योरिटी क्वेश्चन होता है बहुत बार कि which city you are born, ठीक है, तो कोई लिख दे कि यार मैं दिल्ली में बॉर्न हुआ हूं, तो it is very easy to guess for that person. ऐसा ना करें, रादर देन दैट कि आपका मदर का मेडन नेम क्या था, या फिर जो है कुछ इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं कि यार योर फर्स्ट पेट क्या था, या फिर कुछ और जो ऐसा चीज है जो आपके लिए एक ऐसी चीज हो कि हाँ इसका आंसर तो मुझे याद रहेगा ही सही, बट बाकी पब्लिक के लिए वो जेनरिक इंफॉर्मेशन ना हो, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज, Your application number for attempt 2 of JEE Main will be same. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, तो ध्यान रखना, यही एप्लीकेशन नंबर को डाल के, यही पासवर्ड को डाल के आप वापस से लॉगिन करेंगे अटेम्प्ट 2 से पहले। I think that will be started in the month of February. Feb में जो है आप वापस से लॉगिन करेंगे एंड एग्जाम 2 के लिए वापस से री रजिस्टर करेंगे, मतलब जेईई मेन फेज 2 के लिए री रजिस्टर करेंगे। So the application number will remain same. एक और इंपॉर्टेंट चीज, you need to register only once in JEE Main second attempt. You can directly log in from this application number. यही मैंने आपको बात बोली, रजिस्टर सिर्फ एक ही बार होगा, बट जब आप फेज 2 के लिए जेईई मेन के लिए अप्लाई करने जाएँगे तो इसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आप लॉग इन करेंगे एंड डायरेक्टली अप्लाई कर पाएँगे बच्चों। Next, convert PNG, BMP, GIF from direct online websites. अब होता क्या है ना, हम में से बहुत सारे लोग टेक सेवी नहीं होते हैं। हमें लगता है कि सर उन्होंने जेपैग फाइल, जेपीईजी और जेपीजी फाइल इनके अंदर ऑप्शंस दिया है, सर मेरे पास तो मेरा फोटो पीएनजी में है। कोई टेंशन की जरूरत नहीं है बच्चों। बहुत बार ऐसा होता है कि सर हमारे पास जो फाइल है उसकी साइज बड़ी है, 2 एमबी का फोटो है, 5 एमबी का फोटो है, तो आप क्या करें, ऑनलाइन वेबसाइट्स का यूज करें, ठीक है। इनको कंप्रेस करने के लिए आपको ज्यादा टेक सेवी होने की जरूरत नहीं है। अगर आपको नहीं आता है तो भी इजीली आप जो है इन वेबसाइट्स की तरह, मैं आपको कुछ एग्जांपल बता देता हूं, जैसे कि I love PDF, small PDF, इस तरह से कुछ वेबसाइट्स हैं जिनकी हेल्प से आप डायरेक्टली चीजें ऑनलाइन कन्वर्ट कर सकते हैं। सो कंप्रेस करने के लिए एंड फॉर्मेट चेंज करने के लिए you can use these websites. Very important thing, जब भी कोई फाइल आप अपलोड करेंगे, बहुत सारे बच्चे ध्यान नहीं देते, नाम 1 2 3 4 A B C X Y Z ऐसे डाल देते हैं फाइल का, वो नहीं करना है, ठीक है। क्लियर कट फोटोग्राफ है तो फाइल का नाम फोटोग्राफ, सिग्नेचर है तो फाइल का नाम सिग्नेचर, एंड अगर आपकी फाइल जो है क्लास 10th का सर्टिफिकेट है तो साफ साफ क्लास 10 सर्टिफिकेट लिखें, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है तो साफ साफ उसका नाम डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट लिखें। बहुत बार यह भी दिक्कत होती है कि सर हम हाई क्वालिटी की इमेज कैसे लेके आए स्कैन करके, हम ऐसा ना करें कि क्लास 10th का सर्टिफिकेट जो है बहुत ही रॉ फॉर्म में या फिर जो है अच्छे से क्लिक नहीं किया हुआ फोटो हम डाल दें। इसके लिए आपको मैं एक और सजेशन देता हूं, आप ऑफिस लेंस का यूज कर सकते हैं। It's a free software, उसके जरिए आप क्या कर सकते हैं, एक बहुत अच्छा क्लियर कट फोटो ले सकते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे स्कैनर करके सॉफ्टवेयर्स होते हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं, but I generally use Office Lens, तो उसका इस्तेमाल करके आप अच्छा सा फोटो खींचें एंड फाइल का क्लियर कट नेम सेव करके फिर ही अपलोड करें। नेक्स्ट is, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज था जो मैंने नोट के अंदर यहां पर देखा, तो आप बहुत ध्यान से देखिए इस चीज को, that candidate has to upload only his her own photograph. Obviously हम खुद का ही करते हैं, बट आगे देखो क्या लिखा हुआ है यहां पर, as the facility for correction will not be given in the future.
कुछ चीजों के करेक्शन की फैसिलिटी नहीं दी जाएगी। तो आप ऐसा ना करें कि ठीक है सर बाद में करेक्शन विंडो खुलेगा जब सब सही कर लूंगा मैं। ठीक है यार, हमसे कोई गलती हो गई, जान करके कोई भी गलती नहीं करता है, there can be an option to correct that, but शांति से भरें। इन्होंने यहां पर लिख रखा है कि photograph, signature, certificates as mentioned above and not of anybody else in a correct proper manner, as the facility for correction will not be given in the future for these instances. In case it is found at any time in the future that the candidate has uploaded the photograph, signature and certificate of someone else in his or her application, तो उसे जो है यहां पर आगे इसे अनफेयर मींस की तरह काउंट किया जाएगा। अब देखो आपके दिमाग में आएगा कि सर बाय मिस्टेक तो मेरे से गलती हो ही सकती है ये वाली, ठीक है। एक्चुअली होता क्या है, बहुत बार जो है कुछ लोग इस लूप होल का इस्तेमाल करके नाम मेरा चला जाएगा, फोटो किसी और का चला जाएगा, मेरे बदले कोई और एग्जाम दे देगा। तो ऐसे केसेस इंडिया में देखने को हमें कहीं-कहीं जगह मिल रहे हैं। उसी को प्रिवेंट करने के लिए इन्होंने बोला है कि फोटोग्राफ एक ही बार में आपको, सिग्नेचर एक ही बार में, सारी चीजें आपको सही अपलोड करनी है। नेक्स्ट इसके आगे देखते हैं बच्चों, ये देखो एग्जामिनेशन जो है सेंटर्स के अंदर जो है आपको लैंग्वेज अपने स्टेट के हिसाब से मिल जाएगी। मैं फिर से आपको एक इंपॉर्टेंट सजेशन देना चाहूंगा। I know we all have love towards our native language, but अगर आप कंफर्टेबल हैं इंग्लिश में तो मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस आप लोग के लिए यही रहेगा कि आप इंग्लिश में ही अप्लाई करें। रीजन, इसका एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रीजन है, आपको नेक्स्ट स्लाइड पे देखने को मिलेगा। ठीक है, if you have some problems कि सर मैं इंग्लिश को इतने अच्छे से समझ नहीं पाता हूं, मैं हिंदी मीडियम में पढ़ा हुआ हूं या फिर मैं अपने रीजनल लैंग्वेज वाला जो मीडियम है उसके अंदर पढ़ा हुआ हूं, then definitely you can apply for that also, क्योंकि इसका एक बेनिफिट ये भी रहेगा आपको कि आपके क्वेश्चन पेपर में इंग्लिश भी रहेगी और that language, वो दोनों लैंग्वेज रहेगी। ठीक है, तो अब यहां पर जो है देखना क्या बेनिफिट रहने वाला है इंग्लिश में अप्लाई करने का। This is very important thing, ध्यान से देखना। Option of language for question paper should be exercised carefully while filling up the online application form and it cannot be changed. ऐसा नहीं हो सकता कि आप बाद में अपनी लैंग्वेज चेंज करने के लिए एप्लीकेशन डालो, नहीं होगा। At a later stage, candidate while attempting the question paper must choose the same medium as opted while registering in the application form. तो ये गलती मत करना कि सर मैंने तो अप्लाई किया था हिंदी लैंग्वेज के अंदर और जब पेपर चालू हो रहा था तो मैंने वहां इंग्लिश चूज कर लिया। नहीं, हिंदी चूज कर रहे हैं आप तो हिंदी ही चूज करें वहां पर भी, ठीक है, जब पेपर आप स्टार्ट कर रहे हैं तब। The question paper will be in both English and language, English and the language opted by the candidate. दोनों लैंग्वेज आपको दिखेगी। आपको लगेगा सर ये तो बहुत ही बढ़िया हो गया हमारे लिए, पर देखो ध्यान से सुनना आगे। English version will prevail in the event of any difference of opinion. अगर एक क्वेश्चन में कुछ गलती हुई तो कौन सा सही? इंग्लिश वाला। और आप क्या करोगे? सर मैं तो हिंदी वाला ही पढ़ के जो है फॉर्म जो है सारी चीजें भर के आ गया वहाँ पे। अब मैं सर इंग्लिश वाला तो पढ़ा नहीं क्योंकि मैंने तो हिंदी ऑप्ट किया था, बट साफ साफ लिखा है English version will prevail in the event of any differences of opinion. होता क्या है ना कि कभी किसी वर्ड को जब हम हिंदी में या इंग्लिश में बोलते हैं तो दो अलग-अलग, मतलब एक ही स्टेटमेंट के दो अलग-अलग मीनिंग निकल सकते हैं। ऐसे में जो इंग्लिश वर्जन से मीनिंग निकल रहा होगा that will prevail, उसे सही माना जाएगा। Sir that is a challenge for me. आपको लग सकता है कि सर मैं कैसे करूँगा? अगर क्वेश्चन गलत है तो फिर आपको करेक्शन बोनस वगैरह जो होगा वो मिलेगा। I am not saying about that, I am saying कि अगर मान लो किसी स्टेटमेंट के अलग-अलग इंटरप्रिटेशन हो रहे हैं अलग-अलग लैंग्वेज में, सो इंग्लिश लैंग्वेज का इंटरप्रिटेशन सही माना जाएगा। तो this is a very important and tricky thing. तो I will suggest कि यार अगर इंग्लिश आप कर सकते हैं तो इंग्लिश में ही उसे ऑप्ट करें। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, देखिए ये भी बच्चों में बहुत कंफ्यूजन था कि सर जो ऑप्शनल क्वेश्चन होते थे 10 उसकी जगह 5 हो गए हैं सेक्शन बी में, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है? मैंने आपको पहले भी बताया था, yes there will be negative marking for incorrect answer. ध्यान रखना ये न्यूमेरिकल वैल्यू है, correct integer value of the answer आपको भरनी है, rounded off, off to the nearest integer. तो होता है ऐसा कि कभी कभार कि हमारा आंसर 7.2 आया, सर मैं 7.2 ही भरने लग गया वहाँ पर, नहीं, आपको इंटीजर वैल्यू भरनी है। तो यहाँ पर 7 will be your correct answer, तो ये ध्यान रखें, राउंड ऑफ करके इंटीजर फॉर्म में भरे, नेगेटिव मार्किंग हर एक सेक्शन के अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए भाई, टाई ब्रेकिंग रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें क्लैरिटी जरूर होनी चाहिए। सबसे ऊपर जो है मैथमेटिक्स को जो है तवज्जो दी गई है, ठीक है, देन सेकंड फिजिक्स, फिर केमिस्ट्री। तो जो आपके एनटीए स्कोर्स इनके अंदर होंगे उसके हिसाब से आपकी रैंक बनेगी। अगर सर तीनों में सेम आ गए तो मेरे और किसी दूसरे बच्चे के, then less proportion of a number of attempted incorrect answers and correct answers in all the subjects in the test followed by. तो मैथमेटिक्स में अगर आपने और आपका जो दोस्त है जिसके सेम जो है मार्क्स आ गए हैं, मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री तीनों में सेम आ गए हैं आपके, अब ये देखा जाए कि मैथ्स में आपने 20 किए और आपके 19 सही हुए, आपके दोस्त ने 20 करे बट 18 सही हुए, तो आपकी रैंक ऊपर, जिसके ज्यादा करेक्ट होंगे उसकी रैंक ज्यादा ऊपर हो जाएगी। सर फिर मार्क्स कैसे हमारे जो है बराबर आ गए हैं? हो सकता है ओवरऑल कहीं जहाँ पर हम जब परसेंटाइल स्कोर वगैरह सब सेट कर रहे हो तो एनटीए स्कोर मैच कर गया हो दो बच्चों का, but this is the tie breaking rule. Number of attempted incorrect, proportion of number of attempted to number of incorrect will be checked for maths, then physics, then chemistry. अच्छा ओवरऑल देन मैथ्स, फिर फिजिक्स, देन केमिस्ट्री। एंड में अगर सारी ही चीजें बराबर आ गई, that is a very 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 small chance, ऐसा नहीं होता है।
तो उस केस में दोनों बच्चों की सेम रैंक दे दी जाएगी। ठीक है, तो ध्यान रखना जो क्राइटेरिया है मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इस हिसाब से प्रेफरेंशियल ऑर्डर यहाँ पर चल रहा है ट्राई बेकिंग रूल्स के अंदर। Next thing is if a question has two answers. अच्छा, ये बच्चों की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सर मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था, मेरे को लगा कि ए ऑप्शन भी आंसर हो सकता है एक केस में और दूसरे केस में बी आंसर भी हो सकता है, तो ऐसे में मैंने क्वेश्चन छोड़ दिया। ये गलती बिल्कुल मत करना। उन्होंने साफ साफ कहा है कि अगर एक क्वेश्चन के अंदर दो केसेस बन के आंसर ए आ गया और आंसर बी भी आ गया, तो आपका जो आ रहा है वो आप मार्क कराओ। अगर आपका ए आ रहा है तो आप ए मार्क कराओ, आपका बी आ रहा है तो आप बी मार्क कराओ। सर मुझे पता चल गया था कि दोनों आंसर हो सकते हैं, तो कोई एक ही मार्क करके आओ। देखो क्या लिखा है, करेक्ट आंसर और the most appropriate answer 4 marks minus 1, और अगर नहीं किया तो 0। If more than one option is found to be correct then plus 4 marks will be awarded to only those who have marked any one of the correct option. भूल कर भी ये गलती ना करें कि सर मुझे लगा ए और बी दोनों ठीक होंगे, दोनों मार्क कराया मैं। हमें मार्क्स सही है, दिमाग से सोचो। अगर आपको लग रहा है ए और बी दोनों सही है, ए मार्क करके आओ सिर्फ, या सिर्फ बी मार्क करके आओ। If all options are found to be correct, ये भी बच्चों की बहुत बड़ी गलती होती है। If all options are found to be correct then 4 marks will be awarded to all those who have attempted the question. आप एग्जाम के बाहर निकल के ये नहीं कह सकते हो कि सर चारों क्वेश्चन, चारों ऑप्शन ठीक थे हमारे, मतलब हमने सॉल्व किया चारों ऑप्शन सही आ रहे थे, सिंगल करेक्ट में ऐसा हो ही नहीं सकता, मैंने छोड़ दिया। गलत। चारों ऑप्शन ठीक लग रहे हैं आपको, जो आपको सबसे ज्यादा ठीक लग रहा है एक मार्क करके आ जाओ। अगर चारों ठीक होंगे तो जिन जिन ने अटेम्प्ट किए होंगे उनको ही पूरे मार्क्स मिलेंगे बस। Candidates are advised to do the calculations with the constants given in the questions. The answer should be rounded off to the nearest integer. बहुत बड़ी बच्चों की मिस्टेक होती है, सर हम तो जी की वैल्यू हमेशा 10 लेते थे, अगर क्वेश्चन में 99.8 लिखा है तो 9.8 ही है। सर हम तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट में 6.67 पूरा लेते थे, उसने 6.6 लिखा है तो 6.6 लो, उसने 6.7 लिखा है तो जो लिखा है वही लेंगे। ठीक है, आपने जो क्लास में पढ़ रखा है इट्स वेरी गुड कि आपको वैल्यूज याद है, बट अगर उसने क्वेश्चन में दे दिया कुछ कांस्टेंट की वैल्यू तो वही यूज करना जरूरी है यहाँ पे। नेक्स्ट, एज क्राइटेरिया, बहुत सारे बच्चों को ये भी कंफ्यूजन रहता है। JEE Main 2025 के अटेम्प्ट वही बच्चे दे सकते हैं जिन्होंने 2023 के अंदर या 2024 के अंदर ट्वेल्थ पास किया था, या फिर इस साल ट्वेल्थ अपीयरिंग है, ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं। ठीक है, individual institute can have age criteria. JEE Main ने एज क्राइटेरिया कोई कुछ नहीं दिया है, हो सकता है पढ़ाई लेट चालू करी हो, आपने 18 की साल में जो है 19 साल की एज में जो है पहली बार ट्वेल्थ दी हो और अभी आप 21 के हो चुके हो, हो सकता है there can be a case. JEE Main को उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने जब ट्वेल्थ दिया था उसके अगले साल और उसके एक और साल बाद कंसेक्यूटिव 3 इयर्स तक आप जो है JEE Main दे सकते हैं, but individual institutes can have age, age criteria, this is very important, ध्यान रखना। तो सिर्फ JEE Main ने बोला है कि एज क्राइटेरिया नहीं है। स्टेट कोड ऑफ एलिजिबिलिटी ध्यान रखें। सर मैं तो जो है उत्तर प्रदेश का पैदा हुआ हूं, ठीक है, पर मैं दिल्ली में पढ़ रहा हूं, मैं तो हूं उत्तर प्रदेश का, तो मेरा स्टेट कोड उत्तर प्रदेश हो गया, गलत।
ट्वेल्थ का एग्जाम कहां से दे रहे हो? दिल्ली से, दिल्ली आपका स्टेट कोड रहेगा। सर मैंने ट्वेल्थ का एग्जाम जो है बिहार से दिया था, मार्क्स कम रह गए थे, मैं दिल्ली आया और दिल्ली आके मैंने ट्वेल्थ को रीअपियर किया, इंप्रूवमेंट। आपका स्टेट कोड जो है जहां पहली बार आपने ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है वही रहने वाला है। तो इसके अंदर लिखा हुआ है state code of eligibility means the code of the state from where the candidate has passed the class twelfth qualifying examination by virtue of which the candidate becomes eligible to appear in JEE Main. It is important to note that the state code of eligibility does not depend on the native place. आप कहां के उससे कोई मतलब नहीं है, और the place of residence of the candidate. For example, if a candidate appears for class 12th qualifying examination from an institution situated in New Delhi and is a residence of Noida, then the candidate state code of eligibility will be Delhi. अब आप दिल्ली के हो गए हो स्टेट कोड ऑफ एलिजिबिलिटी में, है ना, तो ये चीज ध्यान रखनी है। स्टेट कोड ऑफ एलिजिबिलिटी में ये चीज और बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखें। If a candidate has passed the class 12th qualifying examination from one state but appeared for improvement from another state, the candidate state code of eligibility will be from where the candidate first passed the class 12. जहां पहली बार क्लास 12 का एग्जाम दिया था वही आपका स्टेट कोड ऑफ एलिजिबिलिटी रहने वाला है। तो ध्यान रखो बच्चों ये। Next, take all the documents in PDF format if you have filled the form at any shop. होता है कि सर उन भैया के वहां पर जाके फॉर्म भर दिया था, एक शॉपकीपर ने हेल्प कर दी थी, डॉक्यूमेंट उसी के पास रह गए। हर एक डॉक्यूमेंट लेके आना। हो सकता है पहली बार बोलने में तुम्हें उनसे संकोच हो कि यार भैया बोलेंगे कि नहीं दिया जाएगा, आप बोलो भैया चाहिए, फॉर्म भरने से पहले ही बोल दो। हर एक डॉक्यूमेंट डाउनलोड करके, व्हाट्सएप इंडिया का हर एक पर्सन चलाता है आज की तारीख में, हर एक डॉक्यूमेंट डाउनलोड करके आपको मुझे व्हाट्सएप पे भेजना है। तो ये ध्यान रखें, किसी भी चीज की बाद में जरूरत पड़ सकती है। द नेक्स्ट थिंग इज, आप ये ध्यान रखें कि यार 7 से 8:30 के बीच में जो मॉर्निंग शिफ्ट वाले बच्चे हैं उन्हें एग्जामिनेशन सेंटर पे रिपोर्ट करना है। बहुत सारे छोटे-छोटे प्रोसेस होते हैं यहाँ पे, आपको यहाँ पर जो है बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन से जाना होता है, रिकॉर्ड ऑफ मैनुअल अटेंडेंस होती है, देन फ्रिस्किंग होती है, पूरा चेक किया जाता है, ठीक है, एडमिट कार्ड चेक किया जाता है, सिग्नेचर, फोटोग्राफ। तो ये ना सोचे कि सर मैं भागता दौड़ता एंड में पहुंचूंगा, ऐसे में क्या होता है थोड़ा सा पैनिक हो जाता है। लाइफ का इतना बड़ा एग्जामिनेशन है यार, सुबह 7 बजे लिखा है तो ठीक है 7:30 तक पहुंच जाना, पर इससे लेट नहीं होना है, है ना। ध्यान से देखो, आगे इंस्ट्रक्शंस इन्विजिलेटर देते हैं, 8:50 पे आप लॉगिन करके इंस्ट्रक्शंस पढ़ सकते हैं। सो आई सजेस्ट कि हमेशा एग्जाम में टाइम से पहले ही पहुंचो। Same thing goes for the second shift examination, 1 बजे की जगह थोड़ा लेट हो तो 1:30 बजे तक, पर इससे लेट नहीं होना है। आप जरूर सेंटर पे पहुंचे, गेट रिलैक्स्ड, कोई पैनिक नहीं, रिलैक्स होकर एग्जाम हमें देना है बच्चों। देन अब देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि मैं वहां सेंटर पे क्या लेके जाऊं सर, ठीक है, वो लिख रखा है कि ये नहीं ले जाना, वो नहीं ले जाना, लेके क्या जाना है वो बताओ।
आधार कार्ड को जो, सॉरी, एडमिट कार्ड को जो है प्रिंट करना, उसके साथ एक सेल्फ डिक्लेरेशन आएगा उसको प्रिंट करना, ठीक है। देन एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो आपने एडमिट कार्ड में लगाया था फॉर्म भरते वक्त वही, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए सर कि वो तो एक ही था, जब मैंने फॉर्म भरा था एक ही फोटो था और नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। Then for pasting on the specific space in attendance sheet any one of the authorised photo IDs, ठीक है। अगर आपका बेस्ट तो यही होता है कि आधार कार्ड ले जाओ, ठीक है, आधार कार्ड नहीं तो driving licence, PAN card, voter ID, school identity card, ठीक है, इनमें से कुछ भी लेके जाना। देन अच्छा, आपका जो भी आईडी कार्ड है उसमें फोटो होना जरूरी होता है, ऐसा नहीं करना कि बिना फोटो वाला आईडी कार्ड ले जाओ आप। देन इसके बाद अगर पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट है तो वो सर्टिफिकेट जरूर लेके जाना आप, ठीक है। And simple transparent ball point pen, rough work करने के लिए आपको पेन की जरूरत पड़ेगी, एक नहीं तो दो ले जा सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, ठीक है। Then if the candidates who qualifies for admission in the NITs, IITs and such other CFTIs whose admission are based on the JEE main ranks in paper 1, they should have secured at least, ध्यान रखना, 75% in the marks in the class 12th examination or to be in the top 20 percentile in class 12th examination, ठीक है। तो या तो आपके 75% आए हो या 75% से ज्यादा हो, या फिर आप अपने बोर्ड में टॉप 20 परसेंटाइल में हो। बहुत बड़ा कंफ्यूजन सर, मेरे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में तो 75% आ गए थे, बाकी इंग्लिश ने खराब कर दिया या किसी और सब्जेक्ट ने खराब कर दिया। नहीं, ओवरऑल चाहिए, ओवरऑल 75% चाहिए, साफ-साफ लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ एग्जामिनेशन में या तो आप टॉप ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंटाइल में हो या फिर आपकी 75% से ऊपर हो, तो ध्यान रखना, this is a very very important thing. यहाँ पे एस सी एस टी के अंदर 65 कर दिया गया है वो। तो बच्चों ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो इस फॉर्म के अंदर जब आप फिल करेंगे या फिर जेईई मेन का एग्जामिनेशन देने वाले हैं तो ध्यान रखना है। ये कंप्लीट ब्रोशर की जो समरी थी हमने आपको इस वीडियो के अंदर बताई। ऐसे ही अगर आपके कुछ भी छोटे से छोटे भी अगर डाउट हैं तो आप बिल्कुल चिंता ना करना, इस वीडियो के नीचे कमेंट करना। Our team is actively working on the complete process and we are there to help you for the full registration process. अगर आपको चाहिए, अगर आपको हेल्प चाहिए कि रजिस्ट्रेशन का जो पूरा कंप्लीट प्रोसेस है, एक डमी फॉर्म, एक सैंपल फॉर्म भी जो है मैं आपको भर के दिखाऊं, so yes I am there, मैं उसमें भी आपकी हेल्प करूंगा। And any other queries feel free to just comment and let us know about that. Thank you बच्चों।